तेरह मई शनिवार को अकोला में दंगा भड़काने वाले 101 आरोपियों को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। दंगे के बाद शहर में भय का माहौल बना हुआ है। इस बीच शासन प्रशासन संभव प्रयास कर स्थिति को सामान्य करने में जुटी हुई है, जिसके चलते शहर में संचार बंदी लागू की गई है।
अकोला शहर के कोतवाली रामदासपेठ पुराना शहर डाबकी रोड इन पुलिस स्टेशन अंतर्गत जिलाधिकारी नीमा अरोरा ने कलम 144 लागू कर संचारबंदी के आदेश दिए थे, किंतु अब इसमें कुछ बदलाव किए गए हैं। 15 मई से अकोला शहर और डाबकी रोड परिसर में शाम 6 बजे से 8 बजे तक ऐसे दो घंटे की जमावबंदी के आदेश है और रात 8 बजे से सुबह 8 बजे तक संचारबंदी का आदेश जारी किया गया है। साथ ही कोतवाली व रामदास पेठ परिसर में 15 मई से पूरे समय जमावबंदी का आदेश दिया गया है। अकोला कांड के सिलसिले में विशेष पुलिस महानिरीक्षक व पुलिस अधीक्षक संदीप घुगे और अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक मोनिका राउत ने मुस्लिम उलेमाओं के सदस्यों की बैठक बुलाई और उन्हें मुस्लिम समुदाय में शांति बनाए रखने की अपील की और कहा कि वे किसी भी समुदाय कंठकान को ना माने और अगर कोई ऐसा काम करता है तो उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। इस घटना के संबंध में आरोपियों के खिलाफ विभिन्न थानों में दंगा करने, अवैध रूप से सभा करने, हत्या, हत्या के प्रयास, सरकारी कर्मचारियों पर हमला, सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुंचाने आदि के विभिन्न मामले दर्ज किए गए हैं। अकोला शहर के ओल्ड सिटी थाने में चार और रामदास पेठ थाने में दो मामले दर्ज हैं। इस मामले में अब तक 101 आरोपियों को गिरफ्तार किया जा चुका है और बाकी आरोपियों की तलाश कर गिरफ्तारी की जाएगी। साथ ही कोई भी अनुचित व्यवहार ना हो सके, कानून और व्यवस्था बनी रहे, साथ ही सार्वजनिक व्यवस्था को भंग ना किया जा सके, इस उद्देश्य से पुलिस प्रशासन ने अपर पुलिस अधीक्षक बुल्ढाना, उपविभागीय पुलिस अधिकारी एक खामगांव, उपविभागीय पुलिस अधिकारी एक अमरावती, आरसीपी तीन प्लाटून अकोला, आरसीपी दो प्लाटून वर्धा, आरसीपी एक प्लाटून अमरावती, आरसीपी एक प्लाटून बुल्ढाना, एआरपीएफ जी नाइन अमरावती व दो कंपनी, उस प्रकार एआरपीएफ जी बारह हिंगोली के दो कंपनी आदि पुलिस अधिकारी कर्मचारी बंदोबस्त के लिए तैनात है। मोबाइल के जरिए विवादित पोस्ट के चलते ये दंगा होने की जानकारी सामने आई है। हालांकि वर्तमान में अकोला शहर में शांति बनी हुई है। INBCN NEWS के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ माहिन पठान की रिपोर्ट।